हेलो मेरे प्यारे फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं ये देखिए दोस्तों आज मैं आपको ऐसे डिश बनाकर बताऊंगी ये डिश है मसाल दोसा है ये देखिए ऐसे मसाल दोसा है देखिए देखिए दोस्तों मसाल दोसा है इटली है सांबर चटनी पल्या और इस साधा प्लिन द अगर्चे आपको चटनी की रेसीपी चाहिए दोस्तों ये चटनी मिल जाएगी कैसे बनाते हैं करके आईए मैं आपको आज मज़ेदार लजीज मसाल दोसा बना कर बताऊंगी दोसा है उसके लिए क्या-क्या चाहिए ये देखिए ये चावल है जो हम डैली इस्तेमाल करते ह खाने चावल के लिए ये है ये देखिए ये देखिए दोस्तों मामूली सा जैसे हम जैसे खाते ही वैसे ही है ये गिलास ले ले लेए ये ये चावल है इटली वाला चावल जो बोलेंगे तो कौन से भी दुकान में आपको दे देंगे क्रैने स्टोर में ये देखिए ऐसा कचा दाल वंकिए हो देखी जैसा है अभी इसके लिए माश ये देखिए यें माश की दाल जो बलते हैं उड़त दालव घ्लास. ले ले ये कौन सा ये मामली जो साधा हम खाते हैं वह ही चावल है ये गिलास ले ले ये थोड़ा सा कम ले ले इटली वाला चाओल जो बलेंgs को वो दे देगा दुकान दर और ये है माशकी दल और थड़ा कम है उसी से ये दिखे दोस्तों ये इतना कम है ये एक दो इंच और ये है मेथी इसका secret ingredients है, जो hotel में मिलता है आपको कल्डा, अच्छा,edoosa जो मिलता है, उसी का secret ingredients है, ये मेथी, और ये है सागुदाना, इस सागुदाना देखिये, मामूली जैसे मिलता है, बाहर का वही है, ये सिलकॉन का नहीं है, ये साधा लेना चाहिए अभी इसको करना बनाएं क्योंकि चार गंठे भीगोगें तो अच्छा नहीं आएगा दोसा ये आठ गंठे भीगना है साथ से आठ गंठे भीगना जरूरी है दोस्तों ये पूरा ये पानी में अच्छी तरह से साफ कर लें सब चीजें बाद में अच्छी तरह से पानी में दो तीन पानी में धोटर एक बोतल में एक बरतन वे भिगने डाल दें पूरा मिलाकर भीगा सकते हैं कोई रेशं pegar अगर वैसे नहीं चाहें तो आप यह दो चमवल एक में भीगा लें और यह जो है unsere उड़ध दाल areaye और मेति और свागूदञ टीन मिलाकर एक पानी में डालने यह एक पानी में डालने और कभी भी डालते वर्फ डबल पानी डालकर भीगोना चाहिए तब ही अच्छी तरह से भीगेगा देखे दोस्तों मैं सागू दाना ये देखे इतना लेके हुना मैं ये इसकिप करके आप पोहा भी इस्तेमाल कर ले इतना सा बस ज्यादा नहीं इतना सा पोहा और इसके बाद में देखे ये देखे दोस्तों मैंने बना कर अड़ी रखे हुई हूँ ये आपको बताने के में भीगाएं ऐसे circular motion में ही घुमाएं इसको ऐसे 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 ना करें क्यूंकि इसके बबल जो है उसका fermentation बाइट जाएगा यह जो ऐसे उककर है यह बाइट जाएगा इसलिए दोस्तों देखिए यह अभी रडी है बनाने के लिए अब मैं इसमें दालूंगी यह मीठा सोड़ है सिर्फ दो चुटकी या एक चुटकी ले ले और आधा उस्पून से कम थोड़ा सा साल्ट ले ले इसके अंदर डाले दोस्तों इटली भी डालेंगे इसी बैटर के साथ और अब हम आये दोसा भी दालेंगे आये दोस्तों यह देखिए दोस्तों इटली के लिए मैं रख दाले बैटर क्यों बले तो यह जो फुक कर आती है इसी लिए ऐसे ठीक है यह देखिए दोस्तों रड़ी होगे अब हमारी इठली यह देखिए गरम-गरम है अब देखिए देखिए दोस्तों वाव सोफ्ट फ्लफी है यह देखिए अभी हम दोसा बनाएंगे दोस्तों है झाल है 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 पछी तरह से यह देखिए अच्छी तरह से अदेखें बताने के लिए ये पलटा कर बताई घी डाल लें थोड़ा वो लासा चाहिक लागने अभी हमारा दोसा वर्ल फेमस मश्वूर हमारे हिंदुस्तान का मसाल दोसा तैयार हो गया है दोस्तों यह देखिए मैं जैसे बताई रसीप वेशे कालों कीजिए और भी बताऊंगी देखिए अभी और उसको लिख किया ही किसने अच्छा मज़ेदार लजीज आपके लिए नास्टा बना दी मैं वर्ल का फेमस नास्टा है दोस्तों यह खाकर मुझको याद कीजिए मेरे वीडियो कुलाई कीजिए सब्सक्रेब कीजिए और हमेशा इस्टे हेल्टी फिट हेल्टी अच्छा खाईए खुश रहें यह देखिए दोसा तैयार हो गया मसाल दोसा है य यह देखिए आपको वैसे ही बनी है त्यार हो गई है और यह रसम है आपके घर में जो बना हुआ है डाल वही ले ले नहीं तो यह रसम है चट्नी है और यह पल्यम है यह दिछे दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्रेब कीजिए मंतास के संग हस्ते हैं तो घर बस्तेहें दोस्तो